हेलो साथियों, गुड आफ्टरनून। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से doubtnut पर। कैसे हैं आप सभी लोग? तो आप लोगों की जो क्लास है स्टैटिक जीके दो बजे टाइम हो चुका है, जल्दी से फटाफट से सभी लोग तैयार हो जाइएगा और उसके बाद जितनी भी आज की चीजें हैं उनको डिस्कस करेंगे। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि आज यहाँ पर 40 स्टैटिक जीके के एमसीक्यू लिखे हुए हैं, तो आज केवल मैं एमसीक्यू आप लोगों को यहाँ पे कराने वाला हूं। तो फटाफट से एक बार जल्दी से फटाफट सभी साथी जुड़ जाएंगे और आज की जो चीजें हैं उनको हम यहाँ पे डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो जल्दी से आ जाओ फटाफट से। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं दोस्तों, यहां पर देखिएगा ये जो सीरीज है आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए क्या है, बहुत फ्रूटफुल होने वाली है। सुबह सात बजे करंट अफेयर डेली ताजा ताजा आप लोगों को यहीं पे मिलता है इसी चैनल पर। सुबह सात बजे करंट है, दो बजे जीके बूस्टर है, जहां पर एक टॉपिक और चंद एमसीक्यू आप लोगों को कराता हूं। तो चलिएगा सेशन को शुरू किया जाए। सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिएगा फटाफट से, उसके बाद आज की चीजों को शुरू करेंगे। रेखा, खयाती, आर्यन, धीरज ठाकुर, सुनीत कुमार, ठीक है, आर्यन राज, अभिषेक, सभी को दोस्तों प्यारी सी गुड आफ्टरनून है, ठीक है। तो सेशन को शुरू कर लिया जाए एक बार बढ़िया तरीके से, ठीक है। उसके बाद आप लोगों के कमेंट यहां पर मुझे दिख रहे हैं, खोल गए हैं। <clears throat> चलो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, इसमें क्या है, बेलारूस किस सागर से घिरा है? तो जो बेलारूस है वो किस सागर से घिरा है बता सकते हैं आप सभी लोग मुझे मेरे दोस्तों? बाल्टिक सी से, नॉर्थ सी से, ब्लैक सी से या नो आप लोगों का सी बॉर्डर? तो जल्दी से बता दीजिएगा, बेलारूस जो है जहां की करेंसी आप लोगों को क्या है, रूबल है। जहां की करेंसी क्या है, रूबल है। तो मेरे दोस्तों बाल्टिक सी से है, नॉर्थ सी से है, ब्लैक सी से है या नो सी बॉर्डर है? तो जैसा कि अगर हम बात करेंगे आप सभी लोगों से, तो यहां पर आप लोगों का आंसर जो बन जाएगा नो सी बॉर्डर। बेलारूस जो है एक आप लोगों की मेरे दोस्तों लैंडलॉक कंट्री है। क्या है? बेलारूस जो है एक आप लोगों की लैंडलॉक कंट्री है, जो कि आपको पता है। अगर आप सभी लोग भूल रहे हो तो मैं बता दूंगा, यूरोपियन देशों में आता है ये आप सभी लोगों का, ठीक है। इसको ध्यान में रख लीजिएगा। कोई डाउट है तो यहां पर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। यहां पे कैपिटल क्या आ जाती है? कैपिटल आ जाती है मिन्स्क, कैपिटल आ जाती है मिन्स्क और करेंसी आ जाती है रूबल। और बेलारूस कैसी कंट्री है? लैंड लॉक्ड कंट्री है। कैसी कंट्री है? लैंड लॉक्ड कंट्री है। पूछा जाएगा तो आंसर कर देना, लैंड लॉक्ड कंट्री है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है आप लोगों का, फटाफट से जुड़ जाइएगा जल्दी से, ठीक है। यहां पर है म्यूस, मैंने पढ़ा रखा है, और क्या है, हेलियोस्वर्म है। ये which were seen in the news recently associated with which space agency? मतलब ये म्यूस है और ये हेलियोस्वार्म है जो हाल ही में खबरों में रहे हैं, दोनों किस अंतरिक्ष एजेंसी से जुड़े हुए हैं? इसरो से जुड़े हैं, जैक्सा से जुड़े हैं, नासा से या ईएसए से? आंसर कर दीजिएगा फटाफट से। एक बच्चा पूछ रहा है यूपीएससी के चेयरपर्सन कौन है?
तो यूपीएससी के चेयरपर्सन है प्रदीप कुमार जोशी। क्या नाम है? प्रदीप कुमार जोशी यूपीएससी के चेयरपर्सन है। Okay, good afternoon, good afternoon, good afternoon. तो ये जुड़ा है नासा से, ठीक है। तो दोनों मिशन किसके हैं? दोनों मिशन नासा के हैं। सुबह करंट अफेयर में डिटेल में मैंने आप लोगों को बताया था नासा, नासा, नासा। साथियों जब हम बात करेंगे इसरो की, अगर कोई आपसे पूछने लगे कि इसरो का 2022 का जो पहला मेरे दोस्तों मिशन था वो कौन सा था, तो अर्थ ऑब्जर्वेशनल सैटेलाइट जीरो फोर, ये हमारा इसरो का 2022 का पहला मिशन था, जिसको आप लोगों का polar satellite launch vehicle C fifty two से छोड़ा गया, ठीक है। तो polar satellite launch vehicle C fifty two से ई जीरो एस आप लोगों का अर्थ ऑब्जर्वेशनल सैटेलाइट जीरो फोर को छोड़ा गया था। ये जो हमारी सैटेलाइट है इसकी मेरे दोस्तों क्या कहते हैं एज कितनी है, तो इसकी एज है दस सालों तक ये मेरे दोस्तों जिंदा रहेगी। आपको पता है इसरो का हेडक्वार्टर कहां पर है? बेंगलुरु में इसरो का हेडक्वार्टर है, बेंगलुरु में। और एस सोमनाथ, एस सोमनाथ जो है वो इसरो के चेयरमैन है। ये बात आपको यहां पे ध्यान में रखनी है। तो ये चीज आपको ध्यान में, जिसको पीएसएलवी की फुल फॉर्म नहीं पता, पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है, फुल फॉर्म को याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन आ जाएगा दोस्तों, नासा वॉशिंगटन है, जैक्सा जापान है और ये यूरोपियन स्पेस एजेंसी है। वर्ल्ड स्पेस वीक कब मनाया जाता है? वर्ल्ड स्पेस वीक तो चार अक्टूबर से लेकर के दस अक्टूबर तक हम क्या मनाते हैं? वर्ल्ड स्पेस वीक को सेलिब्रेट करते हैं। ध्यान में रख लेना सारी चीजों को। अगला है खिजड़िया वन्य जीव अभ्यारण्य, ठीक है। तो जो हमारा खिजड़िया वन्य जीव अभ्यारण्य है यह भारत के किस राज्य में स्थित है? आंसर कर दीजिएगा। खिजड़िया वन्य जीव अभ्यारण्य अभी चर्चा में था, करंट अफेयर का क्वेश्चन है। आप सभी को मालूम होना चाहिए हमारी रामसर साइट, हमारी जो रामसर साइट है वो कितनी है? तो रामसर साइट है उनचास दोस्तों। अभी दो आप लोगों की, एक है बखीरा, क्या है? एक है बखीरा और एक है खिजड़िया। इन दोनों को नया दर्जा मिला है। तो खिजड़िया कहां पर है? ये है गुजू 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 गुजरात में है। कहां पर है? गुजरात में है। और ये जो बखीरा है ये हमारा उत्तर प्रदेश के अंदर है, ध्यान में रखिएगा।
साथियों दो तीन चीजें हैं। रामसर साइट की संख्या अगर आपसे पूछेगा उनचास है, कभी इसमें मार नहीं खाने वाले हो। दोस्तों वेटलैंड डे कब मनाया जाता है? वेटलैंड डे, वेटलैंड जो डे है ये कब मनाया जाता है? 2 फरवरी को। जो हमारा रामसर कन्वेंशन है, जो रामसर संधि है, उसमें कितनी पार्टीज आप लोगों की शामिल हैं? तो रामसर संधि में जो रामसर कन्वेंशन है उस पर जो साइन हो रखे हैं वो 172 पार्टियों के, कितने के? 172 पार्टियों के उस पे साइन है, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। सबसे ज्यादा रामसर साइट कहां पर है? तो सबसे ज्यादा रामसर साइट जो है वो यूके में है, यूके में है, उत्तराखंड नहीं, ये आपका यूनाइटेड किंगडम में है। सबसे ज्यादा रामसर साइट भारत में कहां पर है? तो भारत में सबसे ज्यादा रामसर साइट जो है यूपी उत्तर प्रदेश में है। कहां पर है? यूपी उत्तर प्रदेश में है। सबसे ज्यादा साउथ एशियन कंट्री कौन सी है जहां पर रामसर साइट है? तो साउथ एशियन कंट्री में भारत आता है जहां पर सबसे ज्यादा आप लोगों की रामसर साइट है, उनको ध्यान में रखनी है, ठीक है। <clears throat> आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन, पोर्टो नोवो किस देश की राजधानी है? तो ये जो पोर्टो नोवो है ये किस देश की राजधानी है? मलावी की है, बेनिन की है, हैती की है या पलाऊ की है? जल्दी से मेरे दोस्तों यहां पे आंसर कर दीजिएगा, फटाफट से आंसर कर दो एक बार, <clears throat> ठीक है, कि यहां पर क्या बनेगी कैपिटल। देखो आंसर करना पड़ेगा, ठीक है, कुछ लोग हैं जो शायद नहीं कर रहे हैं, ठीक है, तो आंसर कर दो जल्दी से फटाफट से, कहां कहां की कैपिटल है, कौन कौन सी है। तो कुछ लोग बी बता रहे हैं, कुछ लोग हैती बता रहे हैं, कुछ लोग बेनिन बता रहे हैं। दोस्त हैती की कैपिटल मैंने कितनी बार आपको पढ़ाई है, लेकिन आप फिर भी हैती हैती की कैपिटल गलत बता रहे हो। ये हैती की जो कैपिटल है आप लोगों की, वो मैंने आपको कितनी ही बार मैंने आपको बताई है, ठीक है। देखो कभी भी बिल्कुल सही, अब ज्यादातर का आंसर अब बिल्कुल सही है। तो पोर्टो नोवो जो जाएगी वो जाएगी बेनिन में, किसमें चली जाएगी? बेनिन में <clears throat> पोर्टो नोवो। अगर आपसे पूछेंगे पोर्ट ओ प्रिंस क्या है? पोर्ट ओ प्रिंस ये कहां की है? ये हैती की है। कहां की है? हैती की है। मलावी की क्या है? लिलोंगवे। क्या है? लिलोंगवे, ये मलावी की है, सभी को पता है। और पलाऊ की मैंने क्या थी? पलाऊ की मेरे दोस्तों ये थी नगेरुल नगेरुल मुड, तो जो नगेरुल मुड है ये हमारी पलाऊ की है, ठीक है। तो पोर्टो नोवो कैपिटल है किसकी, यहां पे इसको ना इंपॉर्टेंट मार्क कर लो, ये पेज का स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा इस पेज का, ठीक है। तो स्क्रीनशॉट से क्या होगा, कभी भी देख सकते हैं। मलावी लिलोंगवे है, बेनिन पोर्टो नोवो है मेरे दोस्तों, याद रख लीजिएगा, ठीक है। और हैती पोर्टो प्रिंस है, क्लियर है। और पलाऊ की नगेरुल मुंड है। स्क्रीनशॉट सबके पास होना चाहिए, शाम को, दोपहर को, सुबह को, कभी भी देखोगे तो आ जाएगा आपके सामने में, ठीक है। चलिएगा, तो ये है आपको दो है, ध्यान से समझिएगा। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से, ठीक है। <clears throat> उसके बाद है अगला आप लोगों का, ऑस्ट्रेलिया में हाल ही में किस प्रजाति को लुप्त प्राय प्रजाति घोषित किया गया है या एंडेंजर्ड स्पीसीज में उसको लाया गया है? तो ऑस्ट्रेलिया का पांडा है, ऑस्ट्रेलिया का कोआला है, ऑस्ट्रेलिया का कंगारू है या स्लोथ है। तो जब हम चर्चा करते हैं, जो ऑस्ट्रेलिया का कोआला है मेरे दोस्तों, वो चूहे जैसे मुंह का, उसको एंडेंजर्ड स्पीसीज घोषित किया गया है। अच्छा, ये जो एंडेंजर्ड स्पीसीज हैं इनको कौन घोषित करता है? तो IUCN जो है इसको घोषित करता है। तो एंडेंजर्ड स्पीसीज मेरे दोस्तों कोआला, अगर हम इसकी चर्चा करेंगे तो IUCN है, याद रखिएगा। और IUCN का जो आपका क्या कहते हैं हेडक्वार्टर है मेरे साथियों, ग्लैंड है। एक बात ना ध्यान से समझ लो, पेपर चाहे रेलवे का हो, पेपर चाहे आने वाले एसएससी का हो, लेखपाल का हो, पुलिस का हो, सभी पेपर के लिए ये वाला सेशन वैसे ही इंपॉर्टेंट है जैसे सुबह वाला सेशन है, इसको ध्यान में रख लीजिएगा, ठीक है। अति महत्वपूर्ण है ये। ये क्या है? ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया की चार से पांच बात नोट करिएगा, कौन कौन सी करनी है याद रखेंगे, ठीक है। तो चार से पांच बातें नोट कर लेंगे। सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया की, दोस्तों ऑस्ट्रेलिया ये है हमारा, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया की चर्चा करेंगे तो कैनबरा यहां पे कैपिटल है, सभी को पता है। स्कॉट मॉरिसन यहां पे प्रधानमंत्री हैं, Scott Morrison. Melbourne cricket stadium, Melbourne cricket stadium दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा स्टेडियम है दोस्तों। क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया वहां पे बोर्ड है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 यहीं पर होगा, जरूर याद रखिएगा।
ऑस्ट्रेलिया की चर्चा करते हैं। ऑस्ट्रेलिया के भारत के लिए व्यापार दूत का नाम क्या है? टोनी एबॉट। क्या नाम है? टोनी एबॉट भारत के लिए व्यापार दूत हैं, याद रखिएगा। सारी चीजें क्लियर हैं, कोई डाउट वगैरह तो नहीं है? चलिएगा, ओके। अगला क्वेश्चन है आपका स्क्रीन पर ये रहा। दोस्तों, पदयानी किस भारतीय राज्य का पारंपरिक नृत्य है? पदयानी, ठीक है, तो ये जो पदयानी है ये हमारा ट्रेडिशनल डांस है, कहां का? कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, जल्दी से बता दो फटाफट से कि भैया जो पदयानी डांस है ये कहां का डांस है, आंसर कर देंगे फटाफट से जल्दी से, ठीक है। तो ये आप लोगों का इंपॉर्टेंट है, चलिएगा। अच्छा, एक चीज आपको मैं बताना चाहता हूं यहां पे कि पदयानी तो है, लेकिन आप कंफ्यूज मत होना। अगर आपसे पूछेंगे पादेनी, पादेनी डांस कहां का है, ठीक है, या पूछेंगे पदयानी डांस, तो बता दो दोनों कहां कहां के हैं। ये दोनों डांस कहां के हैं? आंध्रा, केरला, मिजोरम या उड़ीसा। आंसर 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 करिएगा, ठीक है, चलिएगा। बहुत बढ़िया, शानदार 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 शानदार। कुछ लोग बता रहे हैं, नहीं बता रहे, नहीं बता रहे, ठीक है, चलिएगा, बहुत बढ़िया। अब यहां पे कुछ लोगों ने तो बता दिया, लेकिन कुछ लोगों का आंसर सही नहीं है। अब इसमें ना जो जो प्रश्न यहां से बनेंगे उन सबको एक साथ सुन लीजिएगा। चाहे आपसे पूछे पादेनी डांस, ठीक है, और चाहे आपसे पूछे मेरे दोस्तों पदयानी डांस, एक ही बात है। और ये कहां का है? केरल का है, केरल का है। कहां का है? केरल का है, ठीक है। अब जब ये केरल का है, ये किसके सम्मान में होता है? किसके सम्मान में होता है ये? ये होता है भद्रकाली, मेरे दोस्तों भद्रकाली, ठीक है। वो मूवी नहीं देखी थी आपने, हाउसफुल, अक्षय कुमार, मिथुन चक्रवर्ती, और जब भी अक्षय कुमार मिथुन चक्रवर्ती को देखता था बोलता था जय भद्रकाली, ऐसे बोलता था ना, तो बस वही, ठीक है। तो ये क्या है? भद्रकाली है मेरे दोस्तों। ये क्या है? पदेनी डांस, जो भद्रकाली के सम्मान में होता है, ठीक है। भगवती के मंदिर में होता है, भगवती के मंदिर में होता है, ठीक है। अच्छा, इस क्वेश्चन की चालाकियां बताइएगा, चालाकियां क्या है इस क्वेश्चन की? इनमें से कौन सा डांस केरल का एक मास्क डांस है? इनमें से कौन सा डांस एक मेरे दोस्तों केरल का मास्क डांस है? क्या है? केरल का मास्क डांस है। अगर आपसे पूछा जाएगा इनमें से कौन सा केरल का एक मास्क डांस है, तो केरल का मास्क डांस है पदयानी, पदयानी, पदयानी। ये केरल का मास्क डांस है। मेरी सारी बातें अगर क्लियर है तो बता दीजिएगा, ठीक है। बहुत बढ़िया यूपी।
दोस्तों उड़ीसा, ठीक है, उड़ीसा का फेस्टिवल बताया था धनु जात्रा। कौन सा बताया था? धनु जात्रा उड़ीसा का बताया था। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है भाई आपका, नस्लीय भेदभाव के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? International day for the elimination of racial discrimination. मेरे दोस्तों बता दीजिएगा, ये 21 मार्च है, 26 मार्च है, इक्कीस इक्कीस अप्रैल है या 14 फरवरी है? आंसर कर दो जल्दी से फटाफट से, ठीक है। <clears throat> यहां पे ये आंसर आपको पता होना चाहिए। हाँ जी, मास्क लगा के करते हैं ये डांस। तो यहां पे जब भी आपसे पूछा जाएगा, अगर हम उसके बारे में चर्चा करेंगे तो 21 मार्च आ जाएगा। और 21 मार्च के बारे में अगर आपसे पूछा जाएगा, देखिएगा ये आपका पोएट्री डे भी है, पोएट्री डे भी है, ये आपका इंटरनेशनल फॉरेस्ट डे भी है। तो पोएट्री डे है, फॉरेस्ट डे है, याद रखेंगे। दूसरी चीजें, आर्टिकल नंबर 15 क्या कहता है? आर्टिकल नंबर 15 क्या कहता है? तो आर्टिकल नंबर 15 ये कहता है भैया कि जो हमारा क्या कहते हैं, नॉर्मली अगर मैं चर्चा करूंगा आप सभी लोगों से कि जो किसी के भी साथ में उसके जाति पर, उसके धर्म पर, उसके जन्म स्थान पर, उसके रंग पर, उसकी नस्ल पर भेदभाव नहीं होना चाहिए। ये हमारा क्या कहता है, आर्टिकल नंबर 15 कहता है, याद रखिएगा, ठीक है। तो नस्लीय भेदभाव के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस जो है वो 21 मार्च है, फॉरेस्ट डे भी 21 मार्च है आप लोगों का, और हमारा कला दिवस भी 21 मार्च है, याद रखेंगे। मतलब कला नहीं, पोएट्री डे और फॉरेस्ट, कला तो 15 अप्रैल को आता है। समझ में आ गई बात? चलिएगा अगला है, वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स द्वारा भारत में किस सुरंग को 1000 फीट के ऊपर दुनिया की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग के रूप में मान्यता दी गई है? तो जोजिला टनल को दिया है, अटल टनल को दिया है। तो आंसर बनेगा अटल टनल रोहतांग दर्रा, ठीक है। तो ये क्या है? अटल टनल रोहतांग दर्रा, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लेंगे, ठीक है। चलिएगा दोस्तों, सबसे लंबी, सबसे लंबी अगर आपसे पूछी जाएगी कि भैया जो सिप कैनल है, सिप कैनल नहीं सुरंग, सुरंग सबसे लंबी जो हमारी सिप टनल है ये कहां पर है? तो सबसे लंबी सिप टनल है नॉर्वे में, ठीक है। और कहां पर है? नॉर्वे में, नॉर्वे में, नॉर्वे में। और सबसे लंबा जो हमारा सिप कैनल लॉक है, ठीक है, ये कहां पर है? नीदरलैंड में। कहां पर? नीदरलैंड में, ठीक है। तो सबसे बड़ी अगर हम बात करेंगे, ठीक है, बहुत बढ़िया, सेफ स्कोर है, बढ़िया है राजवंश जी, ठीक है। तो सिर्फ टनल नॉर्वे में है, ठीक है, सबसे बड़ी, और सिर्फ कैनल लॉक जो आपकी है वो नीदरलैंड में है। ये दोनों बातें अलग अलग हैं, इनको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिएगा आगे चलें, अगला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस हर साल कब मनाया जाता है? नेशनल डॉक्टर्स डे, ये कब आता है? नेशनल डॉक्टर्स डे। तो जब मैं नेशनल डॉक्टर्स डे के बारे में चर्चा करूंगा तो सबसे पहले देखिएगा एक जुलाई को क्या है? एक जुलाई को सीए डे है। सीए मतलब क्या होता है? चार्टेड अकाउंटेंट होता है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाएगा एसबीआई का डे कब आता है तो वो भी एक जुलाई है। Postal worker day, postal worker day, डाक कर्मचारी दिवस एक जुलाई है, ठीक है। और अगर हम बात करेंगे तो आईसीएआर क्या होता है? Indian council of agriculture research का पेपर है, ठीक है। तो सीए है, एसबीआई है, पोस्टल वर्कर डे है, और साथियों एक और हमारा इस दिन दिन था, वो कौन सा था? जीएसटी डे। तो ये हमारा जीएसटी डे है और यही हमारा डॉक्टर डे है। क्या है? डॉक्टर डे है। अब अगर हम बात करेंगे तो यहां पर जो है आपका आ, मेरे सामने सीए आ गया, चार्टर्ड अकाउंटेंट। तो दोस्तों अगर हम बात करेंगे आप सभी लोगों से, ठीक है, इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट, ठीक है, तो इसके हेड किसको बनाया गया है? अभी इसके हेड बने हैं ना, और उन हेड का नाम है देवाशीष मेरे दोस्तों मित्रा। क्या है? देवाशीष मित्रा आईसीएआई के हेड बने हैं। अभी कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था, ठीक है। उसके बाद छोड़ दीजिएगा, आगे बढ़ चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। <clears throat> चलो ठीक है दोस्तों, नस्लीय न्याय और असमानता पर, नस्लीय न्याय और असमानता पर जो हमारी मेरे दोस्तों वैश्विक रिपोर्ट है वो किस संस्थान ने प्रकाशित की है? मतलब अभी मैंने आपसे पूछा था कि भैया रेशियल जस्टिस एंड इनइक्वालिटी पर एक रिपोर्ट अभी जारी हुई थी, उस रिपोर्ट को जारी किसने किया था? यूएनएचसीआर ने, यूएनएचआरसी ने। देखो ज्यादा अंतर नहीं है दोनों में, दोनों में क्या नहीं है? ज्यादा अंतर नहीं है मेरे दोस्तों। और ये यूएनएससी है, यूनिसेफ है, तो ऊपर में से ही कोई आएगा। अब सुनिएगा, यूनाइटेड नेशन मेरे दोस्तों ये क्या है आप लोगों का? High commission, high commission for refugee, for refugee, United Nation High Commission for refugee, ठीक है, ये ए ऑप्शन है, ठीक है। और ये क्या है मेरे दोस्तों? ये हाई कमीशन फॉर रिफ्यूजी ये हो गया। और ये है यूनाइटेड नेशन, यूनाइटेड नेशन, ठीक है मेरे दोस्तों, ह्यूमन राइट कमीशन, ठीक है। तो आंसर क्या बनेगा आप लोगों का, ये है, ठीक है। तो ये क्या बनेगा, यूएनएचआरसी बनेगा, ठीक है। तो यहां पर बी ऑप्शन आपका बन जाएगा। ओके, चलिएगा, कल आपकी छुट्टी रहेगी, परसों आपकी छुट्टी रहेगी, ठीक है। दो बजे वाले बैच की, दो बजे वाले बैच की कल छुट्टी रहेगी, परसों छुट्टी रहेगी। अब सीधे मंडे को मुलाकात होगी दो बजे वाले बैच में, ठीक। चलिएगा आगे है अगला क्वेश्चन है। तो अगला क्वेश्चन आप लोगों का है, भारत सरकार किस वर्ष तक, भारत सरकार किस वर्ष तक, भारत सरकार किस वर्ष तक शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जक बनने के लिए प्रतिबद्ध है? नेट जीरो कार्बन एमिशन, ठीक है, नेट जीरो कार्बन एमिशन मेरे दोस्तों, और ये है 2070, ठीक है, 2070, ठीक है। सुबह वाली क्लास होगी, सुबह वाली क्लास होगी, ठीक है, दो बजे वाली इसलिए रहेगी, घर जाऊंगा, छुट्टी है, घर में किसी की शादी है, ठीक है, चलिएगा, तो 2070 यहां पे बन जाएगा। अगला क्वेश्चन है आप लोगों का, यहां पर देखिएगा, कौन सा निकाय भारत में स्टॉक एक्सचेंजों को नियंत्रित करता है? क्या करता है? स्टॉक एक्सचेंजों को नियंत्रित करता है। सात बजे वाली डेली होगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो ये क्या है? Security exchange board of India. तो जो हमारा security exchange board of India है वो हमारा मेरे दोस्तों क्या है, यहां पे आंसर बनेगा। क्या बनेगा? आंसर बनेगा, ठीक है। और security exchange board of India के कौन है? अजय त्यागी है। कौन है? अजय त्यागी, अजय त्यागी है, ठीक है। तो ये सारी चीजें ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन है भाई, security printing and minting corporation of India limited ये किस संस्थान के तत्वाधान कार्य करती है? और आपके लिए एसपीएमसीआईएल की फुल फॉर्म भी इंपॉर्टेंट है। Security printing and minting corporation of India limited है। ये मेरे दोस्तों कौन से आ, क्या कहते हैं के तत्वाधान काम करती है बताओ? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर या मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स? ठीक है, चलिएगा आगे चलते हैं फटाफट से। तो ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर काम करती है, याद में रख लेना, निम्मी आंटी निर्मला सीतारमन, ठीक, समझ में आ गया। अच्छा, ये हमारी इसकी मशीनें कहां पर है नोट छापने वाली, कहां कहां है ये मशीनें? तो ये मशीनें हैं आप लोगों की देवास में, देवास में मेरे दोस्तों, नासिक में, देवास में, नासिक में, मैसूरू में, ठीक है, और सबलोनी में। तो ये चार जगह आप लोगों की पड़ेंगी जो आपकी मशीनें हैं, ध्यान रखिएगा।
दोस्तों एनसीआरबी के अनुसार, एनसीआरबी क्या है आप लोगों का? नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के अनुसार विच हंटिंग के एक भाग के रूप में किस भारतीय राज्य में सबसे अधिक हत्याएं हुई हैं? तो जल्दी से बता दो सबसे ज्यादा हत्याएं कहां हुई हैं? एनसीआरबी का डेटा बता रहा है, ठीक है। तो एनसीआरबी की जो रिपोर्ट है वो क्या कह रही है, चर्चा कर दो जल्दी से फटाफट से। एनसीआरबी की रिपोर्ट, ठीक है, क्या कह रही है एनसीआरबी की रिपोर्ट के बारे में? तो झारखंड आपका आ रहा है, तो मेरे ख्याल से झारखंड आंसर लगा देना चाहिए। ये रहा झारखंड। अच्छा, एनसीआरबी के बारे में दो बातें ध्यान से समझेंगे। एक पड़ेगा, एनसीआरबी कब बना था? 1986 में बना था। हेड कौन है इसके? रामफल। तो रामफल पवार इसके हेड हैं दोस्तों। कौन से मंत्रालय के अंदर काम करता है ये? ये काम करता है होम मिनिस्ट्री के अंडर। किसके अंडर? होम मिनिस्ट्री के अंडर ये काम करता है, ठीक है। तो यहां से कितने क्वेश्चन बन सकते हैं? एनसीआरबी किसके अंडर काम करता है, ठीक है, 1986 में बना था, रामफल पवार इसके चेयरपर्सन है, ये पूछा जा सकता है, इसको ध्यान में रखना है। भैया झारखंड की कैपिटल क्या है? रांची है। क्या है? रांची है। आपसे पूछेंगे हमार अपन बजट, हमार अपन बजट ये कहां पर? तो हमार अपन बजट जो है ये हमारा झारखंड का पोर्टल है, ठीक है। अच्छा, आपसे पूछा जाएगा नीलांबर पीतांबर योजना, नीलांबर पीतांबर योजना, नीलांबर और पीतांबर योजना, नीलांबर पीतांबर योजना जो है ये कहां की है? ये झारखंड की योजना है, नीलांबर पीतांबर योजना, ठीक है। किसकी योजना है? नीलांबर पीतांबर झारखंड की योजना है, ठीक है। चलिएगा, हाँ जी मीत जी बढ़िया है। अभी देखो कट ऑफ कहां जाती है, ठीक। अगला क्वेश्चन है आप लोगों का, अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। रानी गेंदुलियो रेलवे स्टेशन कहां पर है? तो अभी आपको मैंने बताया था कि भैया जो रानी गेंदुलियो है वो हमारी फ्रीडम फाइटर हैं, और मणिपुर में उनका जो म्यूजियम बन रहा है, मणिपुर में जो म्यूजियम बन रहा है वह म्यूजियम, मणिपुर में जो म्यूजियम बन रहा है वह म्यूजियम का इनोग्रेशन, इनोग्रेशन नहीं, आधारशिला अमित शाह ने रखी थी। किसने? अमित शाह ने। कहां पे? मणिपुर में। जब मणिपुर में थोड़ा सा पढ़ेंगे, ठीक है, मणिपुर में जाएंगे तो मणिपुर की कैपिटल बता दो जल्दी से। यहां पे सीएम है एन वीरेन सिंह, ठीक है। मीराबाई चानू, मीराबाई चानू यहीं पर है मेरे दोस्तों। मणिपुर के गवर्नर बताओ कौन है, ठीक है। और उसके बाद अगर हम बात करेंगे यहां पर मणिपुर की, तो मणिपुर में 18वां कचई लेमन, क्या है? कचई लेमन फेस्टिवल है जो हमें चर्चा में है, याद रखना है, ठीक है। चलिएगा अगले क्वेश्चन पे आ जाओ।
दोस्तों खबरों में रहा सिंजियांग क्षेत्र, तो सिंजियांग क्षेत्र में लेबर हनन के मामले सामने आए थे, लेबर हनन के मामले सामने आए थे, लेबर एक्सप्लोइटेशन के मामले सामने आए थे। तो सिंजियांग क्षेत्र में इसीलिए इस पर एक्शन लिया था आईएलओ ने, ठीक है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने। ये कहां पर है? ये चाइना में है। कहां पर है? चाइना में है दोस्तों, ठीक है। अच्छा, प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में, प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में सबसे नीचे कौन है? तो प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में सबसे नीचे है कोरिया, मतलब नॉर्थ कोरिया है। क्या है? नॉर्थ कोरिया है, याद रखेंगे। ये साउथ कोरिया है। तो भारत का मैत्री पार्क, मैत्री पार्क किसके साथ में है? तो भारत का मैत्री पार्क जो है वो साउथ कोरिया के साथ में है, ठीक है। चलिएगा, शिलिंग इनमें से किस देश की मुद्रा है? शिलिंग, शिलिंग कहां की मुद्रा है? शिलिंग कहां की मुद्रा है बता दो, शिलिंग कहां की मुद्रा है? Answer answer answer, shilling कहां की मुद्रा है? तो शिलिंग जो है ये केन्या की मुद्रा है, याद रखिएगा, ठीक है। इथोपिया की करेंसी क्या है? इथोपिया की करेंसी है बिर, जरूर याद रखना, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, केन्या है। उसके बाद है भारत सालाना किस देश के साथ एक वज्र प्रहार नाम का एक्सरसाइज करता है? वज्र प्रहार, तो अगर पूछेंगे रेड फ्लैग के बारे में, ठीक है, पूछेंगे वज्र प्रहार के बारे में, ठीक है, या पूछेंगे युद्ध अभ्यास के बारे में, किसके बारे में? युद्ध अभ्यास के बारे में। तो युद्ध अभ्यास, रेड फ्लैग, वज्र प्रहार यूएसए के साथ में है। किसके साथ में है? यूएसए के साथ में है। भारत का और इजराइल का 30 साल का राजनयिक संबंध हो चुका है अभी करंटली। ये क्या है? फ्रांस है, इसके साथ में शक्ति है, कौन सी है? शक्ति है, याद रखेंगे, ठीक। अगला है ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स किस संगठन द्वारा जारी किया जाता है? ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स, तो सबसे ज्यादा लिवेबल सिटी कौन सी है? ऑकलैंड है, भारत में बेंगलोर है। तो जब भी कभी आपसे पूछेंगे तो ये आ जाएगा इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट। हेडक्वार्टर कहां पर है? लंदन में है। और अगर आपसे पूछेंगे कि डेमोक्रेसी इंडेक्स कौन जारी करता है, डेमोक्रेसी इंडेक्स भी यही जारी करता है, ध्यान में रखेंगे, ठीक है। चंदन भारत के किस राज्य का राजकीय वृक्ष है? चंदन भारत के किस राज्य का राजकीय वृक्ष है? आंसर कर दो जल्दी से, फटाफट से, ठीक है। तो चंदन कहां का है? चंदन कर्नाटक का है, याद रखिएगा। होलोंग कहां का है? होलोंग, होलोंग कहां का है? होलोंग तो सुबह ही पढ़ाया था, होलोंग जो है वो असम का है। कहां का है? असम का है, याद रखेंगे। ठीक, कर्मा नृत्य कहां का है? दो से चार दिन पहले पढ़ाया था कर्मा नृत्य। कर्मा नृत्य कहां का है? कर्मा, ठीक है, कर्मा नृत्य कहां का है? जल्दी से बताओ कर्मा। तो कर्मा मध्य प्रदेश नहीं है ऑप्शन में, उड़ीसा लग जाएगा। क्या लग जाएगा? उड़ीसा। असम में क्या जाएगा? खेल गोपाल, खेल गोपाल असम का आ जाएगा। उत्तर प्रदेश में क्या आ जाएगा भैया? नौटंकी, नौटंकी उत्तर प्रदेश का है। ठीक है, गुजरात का है भवई, तो भवई गुजरात का है, ध्यान में रख लेना। ठीक है, चलिएगा। उसके बाद है फगली महोत्सव कहां का है? ये फगली, फगली क्या है? फगली कहां का है? फगली तो दोस्तों अगर फगली पूछेगा तो हिमाचल का है, और अगर पूछता फूल देही, फूल देही उत्तराखंड का है। कहां का है? उत्तराखंड का है। दोस्तों ये क्या है? करछी पूजा, करछी पूजा, ठीक है। नागालैंड में हॉर्नबिल, क्या? हॉर्नबिल नागालैंड है। ठीक है, छत्तीसगढ़ बस्तर दशहरा, बस्तर दशहरा ये छत्तीसगढ़ है, याद रख लेना। ठीक है, अगला क्वेश्चन है भैया, इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट का मुख्यालय कहां पर है? इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट का मुख्यालय अभी चर्चा में बताया था। इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट का मुख्यालय कहां पर है? तो इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट का मुख्यालय कहां पर है बता दीजिएगा। इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट का जो मुख्यालय है वो मिलेगा लंदन में। अगला क्वेश्चन है आपका, गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान कहां पर है? गुरु घासीदास मेरे दोस्तों राजस्थान, ये कहां पर है? ये हमारा राष्ट्रीय पार्क छत्तीसगढ़ में है। कहां पे है? छत्तीसगढ़, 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 छत्तीसगढ़। बहुत बढ़िया पवन जी, बिहार एसआई में आपका हो गया। ठीक है, छत्तीसगढ़ का सुप्रीम कोर्ट कहां है? ऋषिका छत्तीसगढ़ का सुप्रीम कोर्ट नहीं होगा, छत्तीसगढ़ का हाई कोर्ट पूछ रहे होंगे। ठीक है, छत्तीसगढ़ का हाई कोर्ट पूछ रहे होंगे। चलिएगा, इंटरनेट एंड मोबाइल एसोसिएशन का मुख्यालय कहां पर है? इंटरनेट एंड मोबाइल एसोसिएशन का मुख्यालय कहां पर है? आंसर करो जल्दी से। ठीक है, तो जल्दी से बता दो फटाफट से, ठीक है। तो यहां पर आप सभी लोगों का कोई डाउट है तो बता देंगे जल्दी से, ठीक है। चलिएगा, अच्छा कोई बात नहीं, हो जाएगा पवन, टेंशन क्यों ले रहे हो, ठीक है। छत्तीसगढ़ का हाई कोर्ट, अच्छा हाई कोर्ट ही बताना है, तो छत्तीसगढ़ का जो हाई कोर्ट है वो बिलासपुर में है, ठीक है, याद रखिएगा, बिलास बिसालपुर है, ठीक है, जहां पे है। तो यहां पर अगर हम बात करेंगे तो ये कहां पर है, आपको पता ही है सभी को, मुंबई मुंबई मुंबई, नई दिल्ली नहीं है, मैंने मना किया है ना, नई दिल्ली, नई दिल्ली नहीं है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिएगा, अगर हम बात करेंगे, ठीक है, चलो आगे आ जाओ फटाफट से, ठीक, नई दिल्ली में नहीं था। दोस्तों नॉर्गेस बैंक, नॉर्गेस बैंक का मुख्यालय कहां पर है? नॉर्गेस बैंक का मुख्यालय कहां पर है, बता दो जल्दी से। ओ कोई बात नहीं पवन, टेंशन नहीं लीजिएगा, इस बार होगा। नॉर्गेस मुख्य बैंक अभी चर्चा में था, पढ़ाया भी था मैंने आपको नॉर्गेस बैंक, करते रहिएगा लाइक भी शेयर भी। तो नॉर्गेस बैंक जो है ये मिलेगा नॉर्वे में, कहां मिलेगा? नॉर्वे में। दोस्तों नॉर्वे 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 ये आजकल ज्यादा पेपर में आ रहा है, नॉर्वे, ठीक है। मुझे बताइएगा कि भैया जो हमारे जोनस गेहर मेरे दोस्तों स्टोर हैं, ये कहां के प्रधानमंत्री हैं? जोनस गेहर स्टोर हैं, ये कहां के प्रधानमंत्री हैं बता दो, ठीक है। मणिरंग पर्वत भारत के किस भाग में है? मणिरंग पर्वत, माउंट मणिरंग, माउंट मणिरंग, माउंट मणिरंग के बारे में बताइएगा, माउंट मणिरंग, ठीक है। तो माउंट मणिरंग के बारे में बता दीजिएगा, ठीक है, माउंट मणिरंग के बारे में बता दीजिएगा, ठीक है। चलिएगा, तो माउंट मणिरंग जो बनेगा हिमाचल में बनेगा, और माउंट मणिपुर, माउंट मणिपुर जो बनेगा वो बनेगा अंडमान निकोबार में, ठीक है। चलिएगा, तो माउंट मणिरंग कहां पे है? हिमाचल प्रदेश में है। गलत कर रहे हो, दो दिन पहले सुबह की क्लास उठा के देखना सात बजे वाली, कि पढ़ाया था कि नहीं पढ़ाया था, ठीक। चलिएगा, येरेवरेन किस देश की राजधानी है भाई? येरेवरेन, इसको तो आप ऐसे ही बता दोगे। येरेवरेन किसकी राजधानी है? येरेवरेन, येरेवरेन किस देश की राजधानी है? करो आंसर, करो जल्दी से निकालो आंसर। आर्मेनिया। हैती की बताई थी अभी, हैती की बताई थी आप लोगों को, क्या बताई थी हैती की? कमेंट करिएगा। मंगोलिया की क्या है? मंगोलिया की उलन बतार, उलन बतार मंगोलिया की है, ठीक है। इंडोनेशिया की नुसंतरा इंडोनेशिया की है, ठीक है। तो ये आर्मेनिया आ जाएगा। Point Calimere wild life and bird sanctuary, Point Calimere, Point Calimere मेरे दोस्तों जो wild life and bird sanctuary है कहां पर है? पॉइंट कैलीमरे, बताइएगा एक बार जल्दी से। Point Calimere, Point Calimere, answer answer Mohit Verma, Kajal, Jai Bhola, ठीक है, डेली नहीं आते हो, ठीक है। तो पॉइंट कैलीमरे मिलेगी तमिलनाडु में, कहां पर? तमिलनाडु में। चलिएगा अगला क्वेश्चन, रोहिंटन बारिया, रोहिंटन बारिया मेरे दोस्तों गोल्ड ट्रॉफी किससे रिलेट करती है? रोहिंटन बारिया गोल्ड ट्रॉफी किससे रिलेट करती है? तो रोहिंटन बारिया गोल्ड ट्रॉफी किससे? रोहित बहुत मार रिया, कल भी होता ना रोहित बहुत मार रिया, तो रोहित जो है क्रिकेट में है, रोहिंटन बारिया गोल्ड ट्रॉफी जो है ये क्रिकेट से है। अब आपके 10 क्वेश्चन में आपका टेस्ट होगा, ठीक है, क्या होगा? 10 क्वेश्चन में आपका टेस्ट होगा, ठीक है। तो जल्दी से बता दो फटाफट से, 10 क्वेश्चन आप लोगों के हैं। ओके, बहुत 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 सही, चलिएगा आ जाओ। अब साथियों 30 क्वेश्चन हो गए, अगले 10 क्वेश्चन में आपके नंबर बताएंगे कि आप कितने नंबर लेके आओगे। तो अगले 10 क्वेश्चन के बारे में बता दीजिएगा, अगले 10 क्वेश्चन के बारे में आपका कितना स्कोर रहेगा जल्दी से बताइएगा, ठीक है। तो अगले 10 में कितना नंबर आएगा कमेंट करके बताना है इसके बाद में, ठीक है। आ जाओ फटाफट से, रेडी है तो थम्स अप दिखा दो एक बार। 18 पर 40 रोहित ने, बहुत बढ़िया, बहुत बहुत मार रहा है इसीलिए था। चलो आ जाओ। चंदन भारत के किस राज्य का राजकीय वृक्ष है? क्वेश्चन करा चुका हूं, गलत नहीं होना चाहिए, बताओ जल्दी से। सैंडलवुड कहां का है? आंसर करो जल्दी से, बता चुका हूं, और अपना स्कोर भी बताते जाएंगे हर बार, ठीक है। अपना स्कोर काउंट करेंगे खुद से। 10 क्वेश्चन है, फटाफट हो जाएंगे। तो इसका आंसर आ जाना चाहिए था कर्नाटक। क्या है? कर्नाटक, बता चुका हूं ऑलरेडी, ऐसे ही रटाऊंगा। कर्नाटक राज्य का पुराना नाम क्या है? कर्नाटक राज्य का पुराना नाम क्या है बताइएगा। दूसरा क्वेश्चन है, मद्रास है, मैसूरू है, कन्नड़ा है या त्रावणकोर है? कर्नाटक का पुराना नाम क्या है? आंसर दूसरा क्वेश्चन है ये, 2 नंबर के लिए।
तो कर्नाटक का मोहित वर्मा, संजना, श्रेया, इसका पुराना नाम था state of Mysore, state of Mysore. तो दो नंबर पक्के हो गए होंगे आप लोगों के, दो नंबर जिसके पक्के हैं लिख देना, ठीक है। अगला है आपका भारत में रोमन रोलैंड लाइब्रेरी कहां पर है? आंसर करेंगे, नंबर बताएंगे। रोमन रोलैंड लाइब्रेरी कहां पर है? Answer plus number. Roman Roland library, Roman Roland library, ठीक है। तो Roman Roland library that is in Puducherry, कहां पर है? पुडुचेरी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है काराकोरम वन्य जीव अभ्यारण्य कहां पर है? Karakoram, Karakoram wild life sanctuary. चौथा क्वेश्चन, चौथा नंबर, चौथा क्वेश्चन है और चौथा नंबर है। काराकोरम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहां पर है? काराकोरम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहां पर है? तो दोस्तों चार नंबर पक्के हो गए होंगे लद्दाख के साथ में, लद्दाख के साथ में चार नंबर पक्के। चलिएगा पांचवा, रंजीत सागर बांध कहां है? रंजीत सागर बांध कहां है? रंजीत सागर बांध कहां पर है बताइएगा। और पांच क्वेश्चन जिसके सही हुए हैं थम्स अप दिखा देगा, ठीक है। पांच पे पांच नोट आउट चल रहा है मामला, पांच पे पांच नोट आउट, पांच पे पांच नोट आउट। एक बार नंबर लिख दो जल्दी से सभी लोग, ठीक है, फिर आगे बढ़ते हैं। पांच पे पांच वाले, ठीक है, पांच पे पांच वाले लिखो, फिर एक बार आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आ जाइएगा दोस्तों, महासभा में प्रतिनिधित्व करने वाले सदस्यों की संख्या कितनी है? तो यह है आपकी कितनी संख्या है महासभा में यूनाइटेड नेशन मेरे दोस्तों जनरल असेंबली में पवन कश्यप पांच में से पांच, अन्नू चार, पूजा पंजाब, आर्यन जीरो, यूपी सुनील दस, मीत चार, करमजीत पांच, हार्दिक पांच, किशन किशोर चौधरी पांच, राज चार, बहुत बढ़िया, रितु, रेखा, अर्पिता, नोमी, सूर्या, अनु यूके, यहां पे आ जाएगा 193। अगला क्वेश्चन नंबर सात आ जाएगा, पवन कुशवाहा, कुमार कोम पक्षी अभ्यारण्य, कुमार कोम पक्षी अभ्यारण्य, आंसर आंसर आंसर, कुमार कोम पक्षी अभ्यारण्य, आंसर कर दो जल्दी से। कुमार कोम वर्ल्ड सेंचुरी कहां पर है? तो कुमार कोम वर्ल्ड सेंचुरी कहां मिलेगी? ये मिलेगी आपको केरल में। कहां मिलेगी? केरल में। बहुत बढ़िया सुनीत कुमार पांडा। कोली नृत्य कहां का है? कोली, कोली नृत्य कहां का है? कोली।
कोली नृत्य कहां का है? कोली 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 कोली, बताओ जल्दी से। तो कोली नृत्य है महाराष्ट्र। आठ हो चुके हैं, आठ नंबर, ठीक है, चलिएगा, सात के बाद आठ हो गया, उसके बाद नौवें नंबर पे आ जाइएगा। होलोंग किस राज्य का वृक्ष है? थोड़ी देर पहले बताया था होलोंग को। होलोंग कहां का राज्य वृक्ष है? तो होलोंग किस राज्य का राजकीय वृक्ष है बता दीजिएगा होलोंग। तो होलोंग के बारे में असम आ जाएगा, थोड़ी देर पहले बताया था, ठीक है। अगला लास्ट क्वेश्चन है आपका, ठीक है, बोरलोग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? बोरलोग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? बोरलोग पुरस्कार बताया था, बोरलोग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये आएगा एग्रीकल्चर में, ठीक है। और एक लास्ट आपका क्वेश्चन जो है वो कैसा है? एक्स्ट्रा। जिसने एक गलती की थी वो इस क्वेश्चन को सही करो, उसकी गलती माफ, ठीक है। जिसने क्वेश्चन एक बचा है इसको सही कर दोगे तो आपकी एक गलती माफ हो जाएगी, ठीक है। हर देओल पर्वत कहां पर है? हर देओल पर्वत कहां पर है? वो एक गलती करने वालों की एक गलती माफ के लिए क्वेश्चन है, ठीक है। हर देओल पर्वत कहां पर है? हर देओल पर्वत, तो जो हर देओल पर्वत है वो मिलेगा उत्तराखंड के अंदर, ठीक है। अब बता दो किसके दस सही हुए हैं, ठीक है, दस ग्यारह किसके सही हुए हैं। आज का होमवर्क है, उआडोंगो किस देश की राजधानी है? सत्रह फरवरी होमवर्क है आज का, चलिएगा। और डोमकच बिहार का है, ये करा दिया था। डेली सुबह सात बजे जुड़ना ना भूले, करंट अफेयर ताजा ताजा। अब क्लास होगी कब? मंडे को दो बजे वाली, सुबह सात बजे वाली क्लास कल भी होगी, परसों भी होगी, ठीक है। लेकिन जो आप लोगों की क्लास होगी वो होगी ये वाली मंडे को सीधा, ठीक। ग्यारह हैं पूरे, दस हैं, ग्यारह हैं, दस हैं, ग्यारह हैं, दस हैं, जीरो हैं, ओके, कोई दिक्कत नहीं, जीरो वालों इंडियन बॉय हैं, ठीक है। तो ये है, चलिएगा। और सभी लोग अपना ध्यान रखिएगा बढ़िया से सारी चीजों का, ठीक है। मेरा नाइन राइट है काजल, जय भोला, सब सही है, ठीक है काजल, ठीक है, जीरो टेन, बहुत बढ़िया Mohit Verma, thank you, welcome. तो मिलते हैं फिर मंडे को, तब तक के लिए टाटा बाय बाय है, ध्यान रखिएगा। जय हिंद है, जय भारत है, और सुबह को सात बजे भी मिलेंगे। चलिए।